हेलो फ्रेंड्स, I hope आप सभी के नवरात्रे अच्छे से शुरू हुए होंगे और अच्छे से भी निकले। आपने मेरी पहले वाली नवरात्रि की recipe देख ही ली होगी। आज मैं आपके लिए एक साथ तीन recipe लेके आई हूँ, जिसका सिर्फ एक ही इंग्रेडिएंट मेन है। तो चलिए बिना देरी किए फटाफट बनाना शुरू करते हैं इसे। तो सबसे पहली recipe के लिए मैंने ये सामक का चावल ले लिया है। हमारी तीनों recipes इसी से बनने वाली हैं। अभी मैंने सामक के चावल को पीस लिया है, उसका पाउडर बना लिया है। और एक कटोरी सामक के चावल के लिए मैंने ये पैन में दो कटोरी पानी, एक टेबल स्पून ऑयल या घी और स्वाद अनुसार नमक डाल लिया है। अब पानी में उबाल आने पर हम इसमें सामक का आटा मिला लेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे ऐसे डो बनने तक पका लेंगे। तो ये देखिए पैन छोड़ने लगा है। तो अभी सामक के आटे को तो हम ढक के रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मैंने बॉईल किए हुए आलू मैश कर लिए। उसमें स्वाद अनुसार आप जो भी व्रत में मसाले खाते हैं वो सारे मसाले इसमें मिक्स कर लें। मैं इसमें सेंधा नमक, लाल मिर्च पाउडर, आमचूर पाउडर, गरम मसाला, हींग, जीरा ये सभी मिला रही हूँ। अभी इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो मसाले को फ्राई कर सकते हैं, मैंने नहीं किया है। अब जो डो हमने तैयार करके रखा था ना, उसे हम मसल मसल के एकदम स्मूथ डो बना लेंगे और फिर उसमें से एक बड़ा पोर्शन लेंगे, फ्लैट करेंगे और उसमें ये मसाला फिल करके उसे कचौरी का शेप दे देंगे। और ऐसे ही सारी कचौरी का शेप देके उन्हें हम गीले कपड़े से ढक के रख लेंगे ताकि सूखे नहीं। फिर हम इनको मीडियम हॉट ऑयल में मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। एक बार तेल में डालते ही इसे पलटे नहीं, एक बार फ्राई होने दें, फिर इसको पलटें और अलट पलट के हम इसको गोल्डन ब्राउन होने देंगे। ये देखिए, ये हमारी खस्ता सी कचौरी तैयार है। ऐसे ही सारी कचौरी तैयार करेंगे हम। तो ये हमारी व्रत वाली खस्ता सी आलू कचौरी तैयार है। चलिए अब देखते हैं सेकंड recipe. उसके लिए भी मेन इंग्रेडिएंट हमारा सामक का चावल ही है। तो इसमें मैंने एक कटोरी सामक के चावल में वन फोर्थ कटोरी साबूदाना मिला के इसका पाउडर बना लिया है। और ये मैंने थ्री फोर्थ कटोरी पाउडर ले लिया है, हाफ कटोरी दही डाल रही हूँ इसमें। और इसमें पानी डाल के हम इसका बैटर तैयार कर लेंगे। डोसे का बैटर होता है ना, वैसा पतला बैटर तैयार कर लेंगे। फिर इसमें स्वाद अनुसार सेंधा नमक मिला लेंगे। इसमें कोई इनो सोडा मिलाने की ज़रूरत नहीं है। इनो तो व्रत में खाते भी नहीं है और आपको इसमें सोडा भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए इतना पतला बैटर बनाना है। फिर इस तवे पे मैं पहले एक डोसा बना के देख चुकी हूँ। अभी मैं नेक्स्ट डोसा बना रही हूँ, वो परफेक्ट होने के बाद। तो तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए और इस पर मैंने कोई ऑयल नहीं लगाया है। इस पर हम अच्छे से सारे बैटर को फैला लेंगे। डाल के फैलाना है, चम्मच की मदद से नहीं फैलाना है। जैसे हम रवा डोसे का बैटर डालते हैं ना, बस वैसे ही डालते रहना है इसको। और इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से सिकने देंगे जब तक कि ये नीचे से एकदम गोल्डन कलर नहीं हो जाता।
तो इसको पलटने की ज़रूरत नहीं है, मैं बस पलट के दिखा रही हूँ कि कितना अच्छा सिक चुका है। तो अभी मैं इस पर आलू का मसाला डालूँगी और व्रत वाली हरी चटनी के साथ इसको सर्व करूँगी। मसाला आप चाहें तो डालें, ना चाहें तो ना डालें। और ये एकदम कुरकुरा बनेगा फ्रेंड्स, और ठंडा होने के बाद भी ये कुरकुरा ही रहेगा, चुई नहीं होगा। तो ये देखिए, ये हमारा व्रत वाला डोसा भी तैयार है इंस्टेंट, एकदम कुरकुरा सा जालीदार। तो चलिए फटाफट अब हम तीसरी recipe भी देख लेते हैं। लेकिन तब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसी रेसिपीज़ देखने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो अभी अगली recipe के लिए मैंने एक आलू को डाइसेस में कट कर लिया है, एक टमाटर कट कर लिया है। कुकर में मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल ले लिया जिसमें हींग जीरे राई का तड़का दे दिया है। अभी हम इसमें आलू डालेंगे और आलू को एक बार ऑयल से कोट कर लेंगे। और ध्यान रखें फ्लेम को इस वक्त मीडियम रखें। आलू कोट होने के बाद ये मैंने एक कटोरी सामक के चावल ले लिए हैं, जिसमें स्वाद अनुसार व्रत में खाने वाले सारे मसाले आप इसमें मिक्स कर लें। हल्दी, नमक, लाल मिर्च पाउडर और इन सबको अभी हम आलू के साथ डाल लेंगे कुकर में और ज़रा सा पानी डाल के पहले एक बार मसाले को भून लेंगे। एक बार मसाला पहले भून लेते हैं ना तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। कोई भी सब्जी वगैरह आप बनाए ना तो पहले अच्छे से मसाले को भून लें। अब एक कटोरी सामक के लिए आपको इसमें दो से ढाई कटोरी पानी डालना होगा, नहीं तो सामक सारा पानी पी जाएगा और बहुत हार्ड बन जाएगी ये खिचड़ी हमारी। अभी हम इसमें कटे हुए टमाटर डाल लेंगे और इसे बंद करके मीडियम फ्लेम पे एक विसल दिलवा लेंगे। आपको ज़्यादा गीली चाहिए तो पानी आप इसमें तीन कटोरी डाल लें। ऊपर से हम इसमें थोड़ा ऑयल डाल लेंगे ताकि पानी बाहर ना आए सीटी के साथ। तो इसकी एक विसल दिलवा लेते हैं मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए हमने ऑयल डाला था ना, तो बिल्कुल भी पानी बाहर नहीं आया है। तो अभी इसकी हम सारी भाप निकाल लेते हैं और इसमें हम धनिया डाल लेंगे कटा हुआ और इसे गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे। अब ऊपर से हम इसमें नींबू निचोड़ लेंगे और घी के साथ इसको सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको ये तीनों रेसिपीज़ कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें। आप भी Navratri में इन्हें बनाएं और गर्मा गर्म ही Navratri को हेल्दी रहते हुए एंजॉय करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.